Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान स्टेट जहाँ की सबसे ज्यादा कट ऑफ रहती है, यानी कि दिल्ली के बाद राजस्थान स्टेट एक ऐसा स्टेट है जहाँ की हाईएस्ट कट ऑफ रहती है। और first round की बात करें तो first round में तो ये काफी ज्यादा हाई रहती है। एक बार मैं आपको यहाँ पर first round की एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताऊंगा कि क्या रह सकती है first round की एक्सपेक्टेड कट ऑफ। second और mop up राउंड की कट ऑफ मैं आपको ऑल इंडिया का first round जैसे ही डिक्लेयर होगा उसके बाद बता दूंगा। तो सबसे पहले हम एक बार देख लेते हैं कि राजस्थान स्टेट की first round की expected cut off government seat की और पेमेंट seat की क्या रह सकती है। जैसे जैसे मेरे को समय मिलेगा बाकी स्टेट्स की भी मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता देता हूं। तो आइए जान लेते हैं पहले राजस्थान स्टेट की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है first round की। तो आप जानते हैं कि सबसे हाईएस्ट कट ऑफ रहती है राजस्थान स्टेट के first round की, दिल्ली के बाद राजस्थान का ही नंबर आता है। यूआर category की अगर हम बात करें तो 635 कट ऑफ रह सकती है, यानी कि 12,000 रैंक तक ये first round में कॉलेज मिल सकती है यूआर category में। यूआर category की जो कट ऑफ रह सकती है 635। मैं आपको यहाँ पर मार्क्स बता देता हूं। ऑल इंडिया रैंक आप अपने आप कैलकुलेट कर लीजिए जो आपकी रैंक है, और मैंने भी पहले मार्क्स के अकॉर्डिंग ऑल इंडिया रैंक बता दी है क्योंकि मार्क्स से ही ऑल इंडिया रैंक बनती है। पेमेंट seat की बात करें तो 590 कट ऑफ रह सकती है पेमेंट seat की यूआर category के लिए first round. ये जो मैं आपको कट ऑफ बता रहा हूं ये सिर्फ first round की कट ऑफ ही है, ओनली first round की कट ऑफ ही जा सकती है इतने। ईडब्ल्यूएस category की अगर हम बात करें तो 633 कट ऑफ जा सकती है government seat के लिए ईडब्ल्यूएस category की। और अगर बात करें पेमेंट seat की तो 585 कट ऑफ जा सकती है पेमेंट seat की, 585 कट ऑफ जा सकती है यहाँ ईडब्ल्यूएस category के लिए। अब बात करें ओबीसी category की तो ओबीसी category और यूआर category में रैंक में ही थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है, बाकी मार्क्स सेम ही रहते हैं। तो ओबीसी category की 635 और पेमेंट seat की 590 कट ऑफ जा सकती है यहाँ पर पेमेंट seat के मार्क्स, यहाँ पर इतनी कट ऑफ जा सकती है। एमबीसी category की बात करें तो 595 कट ऑफ जा सकती है government seat के लिए और पेमेंट seat के लिए 545 कट ऑफ जा सकती है। अब यहां पर मैं आपको एक चीज बताऊं, जो एमबीसी category है, एमबीसी category में गर्ल्स कैंडिडेट के लिए कट ऑफ काफी डाउन जाती है बॉयज की बजाय, बॉयज की बजाय काफी डाउन कट ऑफ जाती है। तो मैं आपको ये बॉयज की कट ऑफ बता देता हूं।
बॉयज की कट ऑफ 595 government seat जा सकती है और 545 पेमेंट seat जा सकती है और गर्ल्स की इससे डाउन जाएगी। एससी category की 526 कट ऑफ जा सकती है और पेमेंट seat की 400 कट ऑफ जा सकती है इसमें। अगर एसटी category की बात करें तो 515 जा सकती है government seat की, पेमेंट seat की 395 कट ऑफ जा सकती है, क्योंकि इसमें जो एससी एसटी में ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है पेमेंट seat के लिए। कभी-कभी एसटी की कट ऑफ भी ज्यादा चली जाती है एससी की बजाय पेमेंट seat के लिए। एसटीए की बात करें तो government seat के लिए 345 मार्क्स पर यह कट ऑफ जा सकती है और अगर हम पेमेंट की बात करें तो क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी ये एसटीए category को seat मिल जाती है। इसके बाद भी seat वैकेंट रहती हैं, जो पेमेंट seat है उसके बाद भी वैकेंट रहती हैं और ये कन्वर्ट कर दी जाती हैं एसटी category में, यानी कि जो पेमेंट seat है एसटीए category की फिर भी वैकेंट रह जाती हैं और ये एसटी category में कन्वर्ट कर दी जाती हैं। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है राजस्थान स्टेट के first round की। फिर से बताता हूं कि ये first round की एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है। second राउंड की और स्टेट second राउंड की और mop up राउंड की ऑल इंडिया का first round डिक्लेयर हो जाएगा, उसके बाद मैं आपको बता दूंगा। बाकी स्टेट्स की भी मैं कोशिश करूंगा फर्स्ट, second और mop up राउंड की कट ऑफ प्रेडिक्ट करने की। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।